नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? मैं अजय शर्मा, हिंदी अध्यापक आपके सामने मौजूद हूँ। प्रत्यय के प्रकरण को लेकर जिस शब्द सौ शब्दों के माध्यम से हम इस प्रकरण को पढ़ेंगे, और वो सौ शब्द कैसे होंगे? वो सौ शब्द होंगे संभावित, जटिल, जटिल जटिल, कठिन, क्लिष्ट, ये एक ही संबंधित है, अति महत्वपूर्ण और विगत परीक्षा प्रश्न पत्रों में चयनित। ऐसे शब्दों को लेकर के हम आएंगे और ऐसे शब्दों पर फिर हम देखेंगे कि उनके अंदर प्रत्यय क्या शामिल है, कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है, तो फिर मूल शब्द क्या है, प्रत्यय कौन सा है, इन सभी चीजों पर हम विचार करने वाले हैं। और इन सभी चीजों पर विचार करने के बाद मैं उम्मीद करता हूं कि ये कॉन्सेप्ट आपको परीक्षा की दृष्टि से बिल्कुल महत्वपूर्ण रूप से बहुत अच्छे तरीके से फिट हो जाएगा अपने दिमाग में। इसलिए बिल्कुल दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है, केवल रुचि लगाओ, दिल लगाओ हिंदी से, जिससे आपकी परीक्षा में सफलता आपको प्राप्त हो सके। बिल्कुल आइए चलते हैं। तो अब मैं कुछ यहाँ पर आपके सामने शब्द लिखूंगा, मैं कुछ यहाँ पर आपके सामने क्या लिखूंगा भाई, शब्द। और वो जो शब्द होंगे, वो जो शब्द होंगे वो शब्द बहुत महत्वपूर्ण होंगे, उनमें कोई ना कोई रहस्य होगा। सामान्य रूप से शब्द नहीं लिखूंगा मैं। अगर मैं सौ शब्द आपको यहाँ पर प्रत्यय के दे रहा हूं तो उनमें कोई ना कोई रहस्य होगा। साथ ही उन शब्दों में नियम क्या है, तो करीबन सौ बार अलग अलग नियमों को आपको पढ़ने का मौका मिलेगा, क्योंकि मैं हर शब्द के पीछे उसका नियम भी बिल्कुल अवश्य रूप से बताऊंगा। इसलिए बिल्कुल घबराने की बात नहीं है, बिल्कुल दिल लगाकर रुचि के साथ आप हिंदी की शुरुआत करें, हिंदी को पढ़ें। देखिए चलते हैं आगे। अब मैं शब्द लिख देता हूं आपके सामने, ना, इसलिए बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। मैंने शब्द लिख दिया ठाकुरानी। अगला जो शब्द है वो लिख दिया मैंने बपोती खटिया कसेरा। बपोती खटिया कसेरा सपेरा। ठीक है, ये शब्द मैंने यहाँ पर लिख दिए। अब देखो समझने वाली बात क्या है। समझने वाली बात यह है देखो समझने वाली बात क्या है, प्रत्यय के बारे में अगर मैं बताऊं तो प्रत्यय के बारे में एक छोटी सी चीज आप ये समझिए। देखो आज तक आपने कितने भी प्रत्यय पढ़ रखे हैं, कहीं भी पढ़ रखे हैं, बिल्कुल ठीक बात है, पढ़ रखे होंगे, अच्छी बात है, लेकिन आज जो मैं आपको जिस तरीके से प्रत्यय बताने जा रहा हूं उसमें एक छोटी सी चीज आपको ध्यान रखनी है। वो ध्यान क्या रखनी है कि प्रत्येक ध्वनि है, प्रत्यय क्या है, ध्वनि, और वो ध्वनि किसी ना किसी शब्द के पीछे आपको मिलेगी। वो प्रत्यय की आवश्यकता कहाँ पड़ी, वो व्याकरणिक रूप से नहीं जुड़ता शब्द में, संधि के नियमों से प्रत्यय कभी शब्द में नहीं जुड़ता, शब्द में अंत में कोई ना कोई ध्वनि जुड़ जाती है। जैसे सेठ है, इसमें आनी की ध्वनि लगा करके सेठानी बन गया, शेर है, इसमें नी की ध्वनि लगा करके शेरनी बन गया, है ना। मुख है, इसमें ईया की ध्वनि लगा करके मुखिया बन गया। तो मुख में वैसे आप ईया जोड़ोगे जब तो गुण संधि होकर के और मुखिया बनना चाहिए था, लेकिन नहीं, कभी भी प्रत्यय संधि रूप में नहीं जोड़ते। अब प्रत्यय जब संधि रूप में नहीं जोड़ते तो फिर क्या होगा कि एक ध्वनि है, प्रत्यय क्या है, एक ध्वनि है, और ये जो ध्वनि है ये ध्वनि बरवली यानी मौखिक रूप से जिस प्रकार से शब्द में हम लगाते हैं उसी प्रकार से शब्द लेखन के आधार पर अपना रूप ले लेता है। तो यहाँ पर बिल्कुल आपको टेंशन लेने की आवश्यकता इसलिए नहीं है क्योंकि जैसे ही आपसे प्रत्यय पूछा जाए तो आप शब्द के अंत की ध्वनि देखोगे कि ध्वनि क्या है। अच्छा, ध्वनि को निकालने के बाद क्या कोई शब्द बचा हुआ है क्या जिसका अर्थ निकल सकता है? ध्यान से समझना, प्रत्यय की सबसे बड़ी खास बात क्या है कि ध्वनि को आपने निकाल दिया, ध्वनि को निकालने के बाद क्या आपके पास जो शब्द है आप उसमें कोई और प्रत्यय लगा सकते हो क्या? अगर ध्वनि को निकालने के बाद प्रत्यय को अलग करने के बाद बचे हुए शब्द में आप कोई और प्रत्यय भी लगा सकते हो तो समझ जाओ आपने प्रत्यय को सही तरीके से अलग किया है, क्योंकि एक प्रत्यय के हटाने के बाद उस मूल शब्द में दूसरा प्रत्यय भी तो लग सकता है, तभी तो पता चलेगा कि मूल शब्द ये और इसमें प्रत्यय चेंज होते रहते हैं। इसलिए बिल्कुल टेंशन मत कीजिए। अब होता क्या है, जब पीछे हम ध्वनि लगा देते हैं, ये हमारे बुजुर्गों का काम है भाई, बुजुर्गों ने क्या है कि शब्दों को अपनी तरह से बदल दिया, उसमें तरह तरह की ध्वनि लगा करके और शब्दों की संरचना बदल दी, शब्दों का रूप बदल दिया। लेकिन शब्दों का रूप बदल दिया, उस समय व्याकरण का उनके सामने एक बड़ा मुद्दा था नहीं कि आगे जाकर के इसमें व्याकरण विद क्या कहेंगे, व्याकरण को पढ़ना पड़ेगा। तो उन्होंने क्या किया, जैसे भी उचित लगा ध्वनि को उसी प्रकार से उन्होंने शब्द को रूप दे दिया। जैसे देखो, ठाकुर शब्द है, शब्द क्या है, ठाकुर। अब बहुत ध्यान से समझना, शब्द तो क्या है, ठाकुर। अब ठाकुर की पत्नी को वो किस तरीके से बुलाएं, इसलिए हमारे बुजुर्गों ने, हमारे पूर्वजों ने क्या किया, बुजुर्ग तो नहीं मैं पूर्वज कहूंगा, हमारे पूर्वजों ने क्या किया कि ठाकुर में आइन शब्द और जोड़ दिया। क्या अगर ठाकुर में आइन और लगा दें तो क्या बन जाएगा, ठाकुर आइन। अब ध्यान से समझते हुए चलना, उन्होंने क्या किया कि भाई ये तो ठाकुर साहब है, और ठाकुर साहब की पत्नी को क्या कहें, ठाकुरों के घर, ठाकुर साहब की पत्नी को क्या कहें, तो धर्म पत्नी को कि इसमें आइन और लगा दो तो ठाकुराइन बन जाएगा। अब उन्होंने अपने ही हिसाब से ध्वनि शब्द में लगा दी, और शब्द इनमें जब ध्वनि जोड़ी तो उनके पास कोई कॉपी पेन नहीं थी कि वो गुण संधि देखें कि वृद्धि संधि देखें कि इसमें दीर्घ संधि देखें, कुछ नहीं देखा उन्होंने। उन्होंने ध्वनि जोड़ी तो ठाकुराइन बन गया। अब जब वो ठाकुराइन कहने लगे तो उन्हें लगा यार ठाकुराइन बोलने में थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है। अब उनके सामने कौन सा कोई व्याकरणविद बैठा है, कोई वैयाकरण बैठा है या उन्हें कोई टोकने वाला है। उन्हें लगा कि यार ये ठाकुराइन है, वो बोलने में सही नहीं आ रहा, तो उन्होंने ठाकुराइन को भी किसमें बदल दिया, अपने हिसाब से ठकुराइन में। अब ध्यान से समझ जाना। अब उन्होंने अपने हिसाब से ठाकुराइन, पहले तो ठाकुर में आइन शब्द जोड़ा, जो वो ध्वनि जोड़ी वही तो प्रत्यय है। दूसरी वाली बात ये कि ठाकुर में आइन लगा करके उन्होंने बनाया ठाकुराइन, और उसको भी फिर बोलने की सहजता के आधार पर ठकुराइन रख दिया। अब जब आज हम व्याकरण में ठकुराइन शब्द पढ़ते हैं तो हमसे कहा जाता है कि प्रत्यय अलग करो। जब प्रत्यय अलग किया जाता है तो चलो हमने अंत में आइन की ध्वनि है इसलिए आइन नामक प्रत्यय को अलग कर दिया। अब जब ठकुराइन में से आइन अलग कर दिया तो मूल शब्द क्या बच गया, ठकुर। और हम सोचते हैं कि मूल शब्द ठकुर होगा, लेकिन क्या मूल शब्द ठकुर है क्या? मूल शब्द ठकुर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अपने पूर्वजों पर जाओगे तो उनकी मानसिकता क्या थी कि उन्होंने ठाकुर में आइन लगाया। इसका मतलब मूल शब्द के पहचान के लिए हमें विवेक का भी इस्तेमाल करना होगा, हमें हमारी समझ का इस्तेमाल करना होगा कि यार मूल शब्द ठकुर नहीं हो सकता, ठकुर आइन ठाकुर की पत्नी है, इसका मतलब मूल शब्द इसमें ठाकुर है। तो इस प्रकार से हमारे पूर्वजों ने क्या है, बोलने की सहजता के आधार पर शब्दों को बिगाड़ दिया, शब्दों की संरचना गलत कर दी। लेकिन जब आज हम प्रत्यय और मूल शब्द को अलग-अलग करते हैं तो मूल शब्द में आप अपने विवेक से देखोगे कि इसका मूल शब्द क्या होना चाहिए था। अब आ जाइए इस पर, ये सभी शब्द मैंने उसी प्रकार से लिखे हैं जो लेखन सॉरी बोलने के आधार पर उन्होंने अपनी सहजता के लिए इसको गलत कर दिया, इसकी मात्रा खा गए। देखो कैसे शब्द है ठकुराइन। अब जब ठकुराइन शब्द है तो ठकुराइन शब्द की हम बात करेंगे कि इसमें अंत में ध्वनि क्या है। इसमें जो अंत में ध्वनि है वो है आइन। आइन तो आइन तो क्या हो गया, प्रत्यय। आइन तो क्या हो गया, प्रत्यय। ठीक है। अब जब हम इसमें मूल शब्द की बात करेंगे तो इसमें मूल शब्द निकल के आ रहा है ठकुर। इसमें मूल शब्द निकल के क्या आ रहा है, ठकुर। अब आप मुझे खुद बताओ क्या ठकुर मूल शब्द है क्या नहीं? फिर मूल शब्द आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, ठाकुर। तो इसमें मूल शब्द तो है इसमें मूल शब्द तो क्या है? ठाकुर। और फिर आइन क्या है? इसमें प्रत्यय हो गया। इस चीज का विशेष ध्यान रखेंगे। उसी प्रकार से देखिए एक शब्द है बपौती, बपौती, इसमें अंत में ध्वनि क्या है? तो अंत में तो ध्वनि निकलती है औती, औती, और औती तो क्या है? औती तो है प्रत्यय, प्रत्यय। अब इसमें जो दूसरा, अब औती को निकाल करके दूसरा जो शब्द बचा है वो बचा है बप। अब ये बप मूल शब्द नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बप जो है वो मूल शब्द नहीं है। बपोती किससे संबंध रखती है? बपोती शब्द संबंध रखता है बाप से, अर्थात इसका जो मूल शब्द है वो क्या होना चाहिए? तो इसका जो मूल शब्द है वो बाप है, बाप इसका मूल शब्द है। तो इस प्रकार से आपको देख लेना है कि प्रत्यय निकालने के बाद जो मूल शब्द है वो क्या है, और मूल शब्द के वास्तव में जो दिख रहा है वो मूल शब्द है या इसके पीछे कोई लंबी कहानी है। इस चीज को जैसे ही आप अपने विवेक से देखने लग जाओगे प्रत्यय आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे, क्योंकि प्रत्यय कोई कठिन प्रकरण नहीं है, प्रत्यय तो बहुत आसान प्रकरण है, लेकिन प्रत्यय में थोड़ा सा विवेक लगाने की आपको आवश्यकता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे बढ़ते हैं अगले शब्दों के। अब मैंने बात की खटिया की। खटिया की अगर मैं बात करूंगा तो मैं आपसे कहूंगा कि इसमें जो अंत में ध्वनि निकलती है वो ई ए की निकलती है। किसकी ध्वनि निकलती है? ईया। ध्यान से समझना, अंत में जो ध्वनि निकली वो किसकी निकली? ईया। और ईया, इसलिए ईया तो क्या हो गया? ईया। तो ईया तो क्या हो गया? प्रत्यय। अब ईया प्रत्यय हो गया तो इसमें जो मूल शब्द है वो खट की ध्वनि निकलती है, खट। अब आप खुद देखो जो खट शब्द है वो खट तो नहीं हो सकता, इसका मतलब इसमें मूल शब्द क्या होगा? इसमें जो मूल शब्द होगा वो होगा खाट, जो कि मूल शब्द होगा, खाट होगा जो कि क्या होगा? मूल शब्द।
हाट होगा जो कि क्या होगा? मूल शब्द। अब आगे चलते हैं, देखो इसमें जो ध्वनि है वो निकल रही है एरा, एरा ध्वनि है, इसलिए एरा को हम क्या बोल सकते हैं? प्रत्यय बोल सकते हैं, एरा। अब आपने कहा कि एरा क्यों है, ऐरा क्यों नहीं है? एरा इसलिए है, ऐरा इसलिए नहीं क्योंकि ऊपर एक मात्रा है और एक मात्रा को जब हम स्वर के स्वतंत्र रूप में लिखते हैं तो बिना मात्रा का ए आता है। और यहां पर आ गया कस, लेकिन ये कस नहीं है, ये जो मूल शब्द है वो है कांसा। मूल शब्द है वो क्या है? कांसा। कांसा मूल शब्द है, इस चीज का विशेष ध्यान रखना। मूल शब्द क्या है भाई? कांसा, और कांसा मूल शब्द है, लेकिन उन्होंने क्या किया कि कांसा धन एरा। अब कांसा धन एरा में जब प्रत्यय जोड़ा, एरा की ध्वनि लगाई तो कांसा कांसेरा बनना चाहिए था। अब उनको कांसेरा भी थोड़ा सा क्या लगा, अटपटा लगा, तो उन्होंने अपनी वाणी की सहजता के आधार पर, उच्चारण की सहजता के आधार पर, बोलने की सहजता के आधार पर उस कांसेरा को भी किस में बदल दिया, कसेरा में बदल दिया। ये बहुत सारी चीजें हैं जो प्रत्यय में कहीं ना कहीं हमसे गलती करवाती हैं, क्योंकि देखो कसेरा शब्द अगर दे दिया और कसेरा शब्द देकर के उसने पूछा कि इसमें मूल शब्द क्या है, तो आप तो एरा की ध्वनि निकाल करके कस कस बचा लोगे, तो वहां पर पहला जो विकल्प मिलेगा वो कस के रूप में मिलेगा और दूसरा जो विकल्प मिलेगा वो कांसे के रूप में मिलेगा। अब ये आपके खुद के सोचने की बारी है, खुद के सोचने का विषय है कि कस हो गया कांसा होगा, कसेरा किससे संबंधित है। आगे चलते हैं अगले शब्दों पर, अगले शब्दों पर चलते हैं। देखो अभी एक शब्द और बच गया, सपेरा। देखो इसमें भी एरा तो प्रत्यय है और सप नहीं होता, सांप होता, और सांप क्या है, मूल शब्द है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए अब आगे बढ़ते हैं, अगले शब्द देखो, सपोला कलूटा नकेल बबुआ, सपोला कलूटा नकेल बबुआ, सपोला कलूटा नकेल बबुआ, पियक्कड़ खिलाड़ी बिटिया, पियक्कड़ खिलाड़ी खिलाड़ी। अब देखो, सबसे पहले जो मैंने शब्द लिया वो कौन सा लिया? वो लिया सपोला। अब आप स्वयं सोचो, स्वयं थोड़ा सा समझना, स्वयं थोड़ा सा समझना। पहला जो शब्द है वो क्या है? सपोला। अब सपोला की अगर मैं बात करूंगा तो सपोला में ध्वनि किसकी निकल रही है? तो सपोला में ध्वनि निकल रही है ओला, ओला, और ओला ध्वनि निकल रही है, अर्थात ओला तो क्या हो गया? प्रत्यय। जब ओला प्रत्यय हो गया तो मूल शब्द क्या हो गया? सप। ये सप नहीं है, ये सांप है। तो ये सप तो हो गया गलत और सांप हो गया सही। तो सांप धन ओला, अर्थात मूल शब्द तो क्या हो गया? मूल शब्द तो हो गया सांप। ध्यान से समझना, मूल शब्द तो क्या हो गया? सांप, और ओला क्या हो गया? प्रत्यय। कलूटा में मैं बात करूंगा, अब इसमें ध्वनि क्या निकल रही है? इसमें देखो ध्वनि निकल रही है ऊटा, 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 और ध्वनि निकल रही है ऊटा, इसलिए प्रत्यय कौन सा हो गया? प्रत्यय हो गया ऊटा प्रत्यय। और मूल शब्द क्या है? मूल शब्द कल है क्या? कल, कल नहीं है, मूल शब्द है काला। तो काला धन ऊटा मिलकर के क्या बनता है? कलूटा। काला धन ऊटा मिलकर के क्या बन जाएगा? कलूटा। इस चीज का विशेष ध्यान रखना। आगे चलते हैं, देखो नकेल, नकेल में जो एक शब्द है वो तो है, अंत में जो ध्वनि निकल रही है एल, तो एल तो क्या हो गया? एल तो हो गया प्रत्यय। और मूल शब्द क्या है? मूल शब्द है नक, क्योंकि मूल शब्द तो यहाँ पर नक ही बच्चा ध्वनि निकालने के बाद, लेकिन नक नहीं है। मूल शब्द जो है वो है नाक, क्योंकि नकेल का संबंध किससे है? नाक से। तो नाक क्या हो गया? नाक मूल शब्द हो गया, मूल शब्द। नाक क्या हो गया? मूल शब्द। आगे चलते हैं, देखिए तो यहाँ पर कल हो गया, यहाँ पर नाक हो गया, यहाँ पर सांप और ओला। बबुआ, बबुआ में अंत में ध्वनि क्या है भाई? बबुआ में जो अंत में ध्वनि है वो है उआ, सॉरी उआ, उआ की ध्वनि, उ आ, उआ। ये तो ध्वनि हो गई, ध्वनि हो गई, और उस ध्वनि को हमने क्या कह दिया? प्रत्यय। तो ध्वनि को हमने प्रत्यय कह दिया। अब ये तो हो गया उआ। अब बच्चा क्या बबू, ये बबू मूल शब्द होता है क्या? मूल शब्द बबू तो नहीं है, तो मूल शब्द क्या होगा? मूल शब्द होगा बाबू। मूल शब्द क्या होगा भाई? मूल शब्द होगा बाबू।
बाबू क्या हो गया? बाबू हो गया मूल शब्द, मूल शब्द हो गया बाबू। अब पियक्कड़ की अगर मैं बात करूंगा तो देखो पियक्कड़ में अब यहां ध्यान से समझने वाली बात है कि मूल शब्द के बाद जो ध्वनि लगी है वो ध्वनि तो है अक्कड़, यानी किसी भी काम को करने वाले को अक्कड़ बोलते हैं, अक्कड़। तो अक्कड़ तो क्या हो गया? अक्कड़ तो हो गया प्रत्यय, प्रत्यय तो क्या हो गया भाई? प्रत्यय तो हो गया अक्कड़। अब बचा क्या? पिए, पिए नहीं है, इसमें जो मूल शब्द है वो है पी, इसमें जो मूल शब्द है वो क्या है? पी। अब ध्यान से समझने वाली बात क्या है? ध्यान से समझने वाली बात ये भाई, ध्यान से समझना, ध्यान से समझने वाली बात ये है कि अक्कड़ और पी, पी, अब ये बोलने के आधार पर क्या होगा? बोलने के आधार पर होगा पी अक्कड़, पी अक्कड़। अब पी अक्कड़, पी अक्कड़, पी अक्कड़, वो बदल किस में गया? सहजता उनको किस में लगी? उनको सहजता लगी पियक्कड़ बोलने में, इसलिए उन्होंने पियक्कड़ का उच्चारण कर दिया। बाकी वास्तविक रूप से क्या है? पी अक्कड़। अब देखो अंतिम शब्द देखते हैं, अंतिम शब्द क्या है? तो इसमें ध्वनि निकलती है आड़ी। ध्वनि किसकी निकलती है भाई? आड़ी की। किसकी ध्वनि निकल रही है? आड़ी। जब आड़ी ध्वनि निकलेगी तो मूल शब्द क्या बच गया? तो मूल शब्द बच गया आड़ी ध्वनि निकलने के बाद खेल। खेल नहीं, मूल शब्द होगा खेल, ये मूल शब्द है, मूल शब्द हो गया खेल, खेल प्लस आड़ी। इस प्रकार से हमने क्या किया, इस प्रकार से हमने किया कि देखा कि कुछ शब्द जो भ्रम उत्पन्न करते हैं, और भ्रम उत्पन्न किसमें करते हैं? वो भ्रम उत्पन्न करते हैं अपनी गलत संरचना के कारण, गलत रचना के कारण वो भ्रम उत्पन्न करते हैं मूल शब्द को खोजने में। लेकिन मूल शब्द को हमें अपने विवेक से देखना होगा। अभी शब्द ऐसे कम नहीं हुए, जितने भी समस्त शब्द हैं वो समस्त शब्दों को मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो बिल्कुल भटकने की, घबराने की आवश्यकता नहीं है। मैं एक घंटे की जो एक कक्षा लेकर आता हूँ वो इसलिए लेकर के आता हूँ कि टॉपिक आपने पढ़ लिया, लेकिन टॉपिक में आपकी कमियां कहाँ कहाँ रह गई, उन कमियों को लेकर के मैं यहाँ पर आ रहा हूँ। तो विशेष रूप से आप यहाँ पर बल दें। अगले शब्द में लिए लिख ही देता हूँ। देखो शब्द, देखो शब्द हैं बिटिया, बिटिया मिठाई सिंचाई पिछड़ा। बिटिया मिठाई सिंचाई, पिछड़ा, सिंचाई, पिछड़ा, भुलक्कड़, बुढ़ापा, भुलक्कड़, बुढ़ापा, चुटिया, लुटेरा, मोटापा, मोटापा, छुटपन, खेवैया। अब देखो इनको समझ लेते हैं, अब इनको समझेंगे। अब ध्यान से समझना है यहाँ पर, ठीक है, ध्यान से आप यहाँ पर समझोगे। और यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, शब्द है बिटिया। बिटिया में जो ध्वनि निकली है वो ध्वनि है ईया की। तो ईया को तो हमने क्या मान लिया, ईया को तो हमने मान लिया प्रत्यय। यहाँ पर ईया को तो हमने क्या मान लिया, प्रत्यय। अब यहाँ पर जो शब्द है वो एक शब्द निकला है बिट। बिट। अब बिट शब्द तो क्या है, गलत है, बिट मूल शब्द नहीं है। तो मूल शब्द जो है वो है बेट। बेट ये मूल शब्द है। मैंने आपसे कहा था मूल शब्द सही है, इसकी पहचान कैसे हो कि आप उसमें कई प्रत्यय लगा सकते हो। आप इसमें ई प्रत्यय लगा सकते हो, आप इसमें ई आ प्रत्यय लगा सकते हो, आप इसमें आ प्रत्यय लगा सकते हो, आप इसमें ए प्रत्यय लगा सकते हो, बेटे, इस प्रकार से बेटी, बेट, बिटिया, बेटा, बेटे, ये सब प्रत्यय आप इस मूल शब्दों में लगा सकते हो। इसका मतलब मूल शब्द क्या हो गया, बेट हो गया, बेट, मूल शब्द बेट हो गया। अब यहीं पर आ जाओ इस शब्द में, तो ये शब्द क्या निकला, तो ये शब्द निकला आई। आई की ध्वनि निकली, इसलिए आई तो क्या हो गया, मूल शब्द हो गया। आई की ध्वनि निकलने के बाद आई तो क्या हो गया, मूल, सॉरी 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 सॉरी, आई तो प्रत्यय हो गया, ध्वनि आई की है, तो मेरा दिमाग कहीं और चला गया।
तो प्रत्यय तो क्या हो गया? आई। अब इसमें जो मूल शब्द है वो मिठ है, मिठ। तो मिठ होता है क्या? मिठ होता है कि मिठ? नहीं, इसमें जो मूल शब्द माना है वो हम मानेंगे मीठा, मीठे से बनी हुई मिठाई, तो मीठा। तो इसमें मूल शब्द क्या हो गया? मीठा। मूल शब्द क्या हो गया भाई इसमें? मीठा। अब देखो बिटिया, बिटिया में जो मूल शब्द है, बिटिया में जो मूल शब्द है वो क्या है? तो बिटिया में जो मूल शब्द है वो है बेट, और उसमें जो ध्वनि है वो क्या है? ईया। उसी प्रकार से जब हमने यहाँ पर देखा कि मिठाई, तो मिठाई शब्द में जब हमने देखा तो मिठाई शब्द में पाया कि आई प्रत्यय है, और इसमें जो मिठ शब्द नहीं है, मूल शब्द है वो मीठा है, और जो मीठा शब्द है वो मूल शब्द हो गया। आते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला जो शब्द है वो है सिंचाई। अब इसमें दो शब्द हो गए, एक तो प्रत्यय तो कौन सा हो गया? प्रत्यय तो हो गया आई, प्रत्यय तो आई हो गया। आई प्रत्यय होने के पीछे कारण क्या है? आई प्रत्यय होने के पीछे कारण ये है कि ध्वनि किसके निकलते हैं? आई की। और मूल जो शब्द है वो सिच है क्या? सिच नहीं, मूल जो शब्द है वो है सींच। मूल शब्द क्या है? सींच, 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 सींच नहीं, सींच। इसलिए जो मूल शब्द हो गया वो हो गया सींच, तो सिंचाई। इसलिए इन छोटी छोटी चीजों को लेकर के अगर आप चलोगे तो आप कहोगे कि हाँ आनंद आ गया, वरना बेटा भटकते ही रह जाओगे, कुछ नहीं मिलेगा इस दुनिया में कि किसी, कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, कभी जमी तो कहीं आसमां नहीं मिलता। बिल्कुल यहाँ पर हर व्यक्ति को हर चीज नहीं मिलती, भगवान को भी यहाँ पर हर चीज नहीं मिली, खुद भगवान को भी, कृष्ण को भी अपने माता पिता का प्यार नहीं मिला, और जब माता पिता का जहाँ प्यार मिला वो ओरिजिनल माता पिता नहीं थे, लेकिन प्यार ओरिजिनल था। अब वहां पर रहे तो ये छूट गए, जब इनको छुड़ाने आए तो वो छूट गए। तो यहाँ पर कभी किसी को मिलता नहीं है। इन सभी के मध्य में, इन सभी के बीच में, बेटा एक सेकंड, ओके, देखो।
आगे चलते हैं, अब अगले शब्दों की तरफ चलते हैं। तो अगला शब्द क्या है? तो सींच मूल शब्द हो गया। अब बात करेंगे पिछड़ा। पिछड़ा देखो, पिछड़ा, पिछड़ा बहुत आसान शब्द है पिछड़ा, लेकिन उतना ही कठिन और क्लिष्ट है प्रत्यय के लिए। तो पिछड़ा शब्द को देख लेते हैं। इसमें जो ध्वनि है वो तो है डा, इसलिए ये जो डा है तो ये तो क्या मान लिया हमने, प्रत्यय मान लिया। और मूल शब्द जो है वो पिच नहीं है, मूल शब्द जो है वो है पीच। पीच, पीच धन डा से पिछड़ा बना है। इस चीज का विशेष ध्यान रखना, आया हुआ प्रश्न है, पीच धन डा से क्या बना है, पिछड़ा बना है। और वहीं पर एक जो शब्द है वो शब्द क्या है, अक्कड़। अक्कड़, ये जो अक्कड़ है ये तो हो गया प्रत्यय। अब मूल शब्द इसमें भूल है क्या? भूल नहीं, मूल शब्द है इसमें भूल। भूल, तो भूल धन अक्कड़ से क्या बन गया, भुलक्कड़। मूल शब्द क्या हो गया, भूल, और इसमें प्रत्यय क्या हो गया, प्रत्यय हो गया अक्कड़। अब आते हैं अगले शब्दों की तरफ। देखिए अगला जो शब्द है हमारा वो बड़ा ही आसान शब्द है। अगला जो शब्द है वो बड़ा ही आसान शब्द है। और आसान शब्द क्यों है? क्योंकि देखो यहाँ पर जो ध्वनि है वो है आपा। यहाँ पर जो ध्वनि है वो क्या है, आपा। अब आपा ध्वनि है, लेकिन आपा ध्वनि के बारे में अगर मैं बात करूं तो आपा ध्वनि तो है, बहुत अच्छी ध्वनि है, कोई भटकने वाली बात नहीं है। लेकिन बात क्या है कि यहाँ पर अच्छा आपा जो ध्वनि है इसलिए आपा तो क्या हो गया, प्रत्यय, और मूल शब्द क्या है, बूढ़। लेकिन ये बूढ़ नहीं है, ये मूल शब्द है बूढ़, बूढ़, बूढ़। अब इस मूल शब्द में आप आ लगा दो, आप ईया प्रत्यय लगा दो, आप ए प्रत्यय लगा दो, इसका मतलब मूल शब्द क्या हो गया, मूल शब्द हो गया बूढ़। मूल शब्द क्या हो गया भाई, बूढ़। अब वहां परीक्षा में अगर आपको बूढ़ नहीं मिले और बूढ़ा मिल जाए तो बूढ़ा मान लेना। देखो चुटिया में जो मूल शब्द के बाद जो ध्वनि लग रही है वो ध्वनि तो मिलती है ईया, तो ईया तो क्या हो गया, ईया तो हो गया प्रत्यय, ईया तो क्या हो गया भाई, प्रत्यय। और ये जो चुट है ये चुट नहीं है, ये मूल शब्द है चोटी, चोटी का छोटा रूप चुटिया हो गई। इसका मतलब जैसे खाट का छोटा रूप खटिया है, चोटी का छोटा रूप चुटिया है, लोटा का छोटा रूप लुटिया है। इसका मतलब जितने भी शब्द हैं जिनके अंत में ईया है वो मूल शब्द के छोटे रूप हैं। इस चीज का भी विशेष ध्यान आप रख के चलोगे। तो ये क्या बन गई? तो ये बन गई चोटी। क्या बन गई भाई? चोटी। तो चोटी धन ईया, चोटी हो गई आपका मूल शब्द, मूल शब्द। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला जो है वो है एरा। एरा तो ध्वनि तो क्या है? ध्वनि तो है एरा। तो एरा तो क्या हो गया? एरा तो हो गया प्रत्यय। अब मूल शब्द क्या हो गया? लुट। अब लुट तो मूल शब्द नहीं है, मूल शब्द जो होगा वो तो होगा लूट। लूट क्या हो गया? लूट। अब देखो मोटापा, इसमें ध्वनि तो है आपा, और आपा ध्वनि होने के कारण ये तो क्या हो गया? प्रत्यय। लेकिन मुट मूल शब्द नहीं है, तो मूल शब्द क्या है? मोटा। मूल शब्द क्या हो गया? मोटा। ये तुम मोटा देखते मेरी तरफ में देख रहे हो रे बेटा, इसको मोटा नहीं, इसको फिट कहते हैं। देखो मुट धन आपा, तो ये तो गलत हो गया। मोटा धन आपा से क्या बन जाएगा? मोटापा। इसमें जो पन शब्द है वो तो है अंत में ध्वनि के रूप में काम में लिया है, इसलिए पन तो क्या हो गया? प्रत्यय। अपनापन, परायापन, छोटपन, बड़प्पन, पन तो क्या है? प्रत्यय। और छुट नहीं है ये छुट नहीं है, ये क्या है? छोटा। छोटा प्लस पन मिलकर के क्या बन जाएगा? छुटपन। और आगे चलो, अगला जो शब्द है वो है खिवैया। अंत में ध्वनि किसकी निकल रही है भाई? अंत में ध्वनि निकल रही है अय्या। अय्या। अंत में ध्वनि किसकी निकली? अंत में ध्वनि निकली अय्या। तो अय्या तो क्या हो गया? प्रत्यय। और मूल शब्द खिव है या खे है? मूल शब्द है खे, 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 खेना। तो मूल शब्द क्या हो गया? मूल शब्द हो गया खे, खे यानी खेना। अच्छा, खिव भी आप मान सकते हो, अगर खे नहीं आए, खिव आ जाए तो खिव भी मान लेना। तो देखो या तो खेना, खे प्लस अय्या खिवैया, या खिव धन अय्या खिवैया। इस तरीके से आपने इन शब्दों को देखा, इस बोर्ड को देखा और इस बोर्ड पर देखने के बाद आपने वो सारे शब्दों का अध्ययन किया जो शब्द कहीं ना कहीं गलत संरचना के रूप में आपके सामने उपस्थित हैं। अब आगे चलूंगा मैं उन तीन शब्दों की तरफ जो कैसे हैं भाई, अपवाद हैं। वो तीन शब्द कैसे हैं? अपवाद। उसको मैं यहीं ले लेता हूं उन तीनों शब्दों को। देखो ये तो हो गए, ठीक है, यहां पर खींच देता हूं, यहां पर खींच दी मैंने एक लाइन, ठीक है। अब मैं उन तीनों शब्दों को ले लेता हूं जो अपवाद स्वरूप चलते हैं। एक Rajasthan Patwar 2011 में आए हुए शब्द हैं और शब्द कौन से हैं? शालीन, हरितिमा और गरिष्ठ। देखिए समझ, देखो कैसे, पहला जो शब्द है वो है शालीन, दूसरा जो शब्द है वो है हरितिमा, और तीसरा जो शब्द है वो है गरिष्ठ। तीन शब्द हो गए, शालीन, हरितिमा और गरिष्ठ। ठीक है, अब तीनों शब्दों के रूप को पढ़ लेते हैं, शालीन, हरितिमा और गरिष्ठ। देखो भाई, शालीन कहाँ आया हुआ है? Rajasthan Patwar 2011, Rajasthan Patwar 2011। देखो इसमें पहला जो शब्द लिया हमने वो ध्वनि के रूप में लिया, और ध्वनि क्या है? ध्वनि है ईन, ईन। अब ईन ध्वनि है इसलिए ईन क्या हो गया? प्रत्यय हो गया। अब मूल शब्द क्या शाल है क्या? मूल शब्द शाल तो नहीं है, तो फिर मूल शब्द क्या है? तो शाल नहीं है, मूल शब्द है शील, शील, शील। तो शील धन ईन से मिलकर के शीलीन नहीं बना, शील और ईन से मिलकर के बन गया शालीन, इसलिए इसको अपवाद स्वरूप माना है। तो शील धन ईन मिलकर के क्या बन गया? शालीन। शील धन ईन मिलकर के क्या बन गया भाई? शालीन। आगे देखो, इसमें जो ध्वनि निकली वो निकली ईमा, इमा, इसलिए इमा तो क्या हो गया? प्रत्यय। इसमें जो दूसरी ध्वनि निकली ईमा को हटा करके मूल शब्द के रूप में वो हरित निकली, हरित, लेकिन हरित नहीं होता, हरित नहीं होता, हरित होता है हरित, ये इसका मूल शब्द है। हरित धन इमा से मिलकर के हरितिमा बना है। देखो यहाँ छोटा री है, लेकिन नीचे जब इसमें ईमा प्रत्यय लगाया तो ये हरितिमा बन गया। इस चीज का विशेष ध्यान रखना। आगे जो शब्द है वो है गरिष्ठ, इसमें जो ध्वनि है वो क्या निकली है? इष्ट। अब इष्ट ध्वनि निकली है तो ध्वनि है तो ध्वनि का मतलब तो प्रत्यय होगा, इसलिए इष्ट तो क्या हो गया? प्रत्यय। अब गर मूल शब्द है तो क्या आप बताओ गर मूल शब्द है क्या? नहीं, मूल शब्द गर नहीं है, मूल शब्द है गुरु। गुरु, गुरु और इष्ट मिलकर के क्या बना है? गरिष्ठ। गुरु और इष्ट मिलकर के क्या बन गया भाई? गरिष्ठ बन गया। इसलिए मूल शब्द क्या हो गए? तो मूल शब्द हो गया गुरु। इस प्रकार से हमने तीनों शब्दों को देखा, शालीन, गरिष्ठ, हरितिमा। ये शब्द वो हैं कि आपने अपना टॉपिक पढ़ लिया, किसी भी टीचर से प्रत्यय पढ़ लिए, लेकिन प्रत्यय को पढ़ने के बाद, प्रत्यय को पढ़ने के बाद आप कहाँ कहाँ पर आपकी कमजोर स्थिति रह गई, कौन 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 से शब्द ऐसे हैं जहां पर आप परीक्षा में अटक सकते हैं, उन चीजों को लेकर के मैं आपके सामने आया हूं। अब मैं और शब्दों की बात करूंगा। तो ये हो गया पहला पेज, ये हो गया दूसरा पेज, ये हो गया तीसरा पेज। अब चलते हैं अगले पेज पर। देखो भाई, अब आज मैं आपको पहले तो मैं शब्द लिखवा रहा हूं और शब्दों के बाद फिर नियम के लिए भी जगह छोड़ूंगा। तो इधर तो मैंने नियम लिखने के लिए स्पेस रख दिया, ठीक है, ये तो रख दिया नियम लिखने के लिए। और अब लिखो आप शब्द। पहला जो शब्द है वो बहुत अच्छा शब्द है, यूपी सचिवालय परीक्षा समीक्षा अधिकारी 2016 का है, और वो शब्द है स्वाभाविक। स्वाभाविक, ये पहला शब्द हो गया। उसके बाद जो दूसरा शब्द है वो है वार्तिक। वार्तिक। और तीसरा जो शब्द है वो है वार्षिक। ठीक है, ये शब्द हो गए। इसके बाद प्री बीएड एसटीसी का है यादृच्छिक। यादृच्छिक, यादृच्छिक। और यादृच्छिक के बाद जो अगला शब्द है वो है राजस्थान उच्च न्यायालय परीक्षा का वैशेषिक वैयक्तिक। वैशेषिक भी शब्द है। और इसके बाद एक शब्द और ले लेते हैं, दैनिक ले लेते हैं फिलहाल, क्योंकि यहाँ पर वो आएगा नहीं, तो दैनिक लिख दिया, दैनिक। अब देखो यहाँ पर गंभीरता समझना आप, गंभीरता क्या है, गंभीरता समझोगे तो आनंद आ जाएगा। देखो कुछ प्रत्यय ऐसे हैं, कुछ प्रत्ययों का मैं नाम लिख रहा हूं, जो प्रत्यय अगर किसी मूल शब्द में लगते हैं, देखो ध्यान से समझते हुए चलना, कुछ प्रत्यय ऐसे हैं जो अगर मूल शब्द में लगते हैं, कुछ प्रत्यय ऐसे हैं जो अगर मूल शब्द में लगते हैं तो मूल शब्द का क्या होगा। अगर कुछ प्रत्यय ऐसे हैं जो मूल शब्द में लगते हैं तो मूल शब्द में लगने के बाद, मूल शब्द में लगने के बाद मूल शब्द का जो प्रथम वर्ण होता है उसके स्वर में वो वृद्धि कर देते हैं। ऐसे हैं। अब कौन कौन से हैं, उनका नाम कौन कौन सा है, तो नाम बता देता हूं मैं, इसलिए बिल्कुल भटकने की आवश्यकता ही नहीं। ये नाम सुनो, नाम कौन कौन से हैं।
इक, अ, य, ई, आय, आयन, ये मूल रूप से वो प्रत्यय हैं जो क्या करते हैं, मूल शब्द के प्रथम वर्ण में वृद्धि कर देते हैं। मूल शब्द के का वृद्धिकरण ये करते हैं और स्वयं जुड़ जाते हैं। कैसे जुड़ जाते हैं सुनो। जैसे मैंने सबसे पहले नाम किसका लिया, एक प्रत्यय का। ये एक प्रत्यय, ये जो एक प्रत्यय है ये दो प्रकार से कार्य करेगा। पहला कार्य तो क्या करेगा, ध्यान से समझना। एक प्रत्यय पहला कार्य क्या करेगा, एक प्रत्यय पहला कार्य करेगा कि मूल शब्द, मूल शब्द का प्रथम वर्ण जो होता है उसमें जो स्वर होता है उसमें क्या कर देगा, वृद्धि कर देगा। स्वर में क्या कर देगा, वृद्धि। और दूसरा काम क्या करेगा कि मूल शब्द का अंतिम वर्ण है उसमें जो स्वर है उसका तो कर देगा लोप और स्वयं शामिल हो जाएगा। स्वयं क्या हो जाएगा, शामिल हो जाएगा। अब स्वयं शामिल हो जाएगा। अब स्वयं कैसे शामिल हो जाएगा सुनो, मैं यहाँ पर एक उदाहरण के माध्यम से आपको बता देता हूँ। मैंने एक शब्द लिखा समाज, और समाज शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा दिया, एक। अब एक प्रत्यय कितने जगह काम करेगा, दो। एक तो मूल शब्द के प्रथम वर्ण पर, एक मूल शब्द के अंतिम वर्ण पर। मूल शब्द का प्रथम वर्ण क्या है, स। इसको तो क्या बना देगा, सा। और अंत में जय में से निकाल करके खुद शामिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा जिक, और शब्द क्या बन गया, सामाजिक।
सामाजिक। अब आपके सामने सबसे बड़ी दिक्कत क्या है? आपके सामने सबसे बड़ी दिक्कत है, देखो यहां तक सामाजिक समझ में आ गया। अब आपके सामने सबसे बड़ी दिक्कत क्या है? आपके सामने सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि मूल शब्द का जो प्रथम वर्ण है उसमें जो स्वर है उसका वृद्धिकरण कैसे करेगा, कौन से वर्ण को किस में बदल देगा। तो देखो कौन से वर्ण को किस में बदल देगा वो मैं ये आपको बता देता हूं। देखो अगर अ है या आ है तो उनको तो कर देगा आ, अगर ई है, ई है, ए है, आई है तो उसको कर देगा आई। अगर उ है, उ है, ओ है, औ है तो उसको कर देगा औ, और अगर री है तो उसको कर देगा आर। ये परिवर्तन ये करेगा, इस प्रकार के परिवर्तन ये करेगा। अब सबसे पहले मैंने जो शब्द लिया है वो लिया है स्वाभाविक, फिर दूसरा लिया वार्तिक, फिर वार्षिक, फिर यादृच्छिक, वैशेषिक और दैनिक। स्वाभाविक, स्वाभाविक कहाँ आया हुआ है सबसे पहले तो हम ये देखते हैं। जो स्वाभाविक शब्द है वो आया है यूपी सचिवालय परीक्षा समीक्षा अधिकारी, यूपी सचिवालय परीक्षा समीक्षा अधिकारी 2016। देखो अब समझने वाली बात क्या है, इसमें अंत में ध्वनि क्या निकल रही है भाई? इसमें जो अंत में ध्वनि निकल रही है वो है इक। इसमें जो मूल शब्द है वो है स्वभाव। वैसे तो भाव है लेकिन मूल शब्द हम प्रत्यय में उसको मानते हैं जिस समस्त शब्द में प्रत्यय लगा है, इसलिए ये जो समस्त शब्द है स्वभाव, इसमें एक प्रत्यय लगा है। अब मैं आपको वैसे समझा देता हूँ, आपको ऐसा समझ में नहीं आएगा, देखो ध्यान से समझना। मैंने एक शब्द ले लिया स्वभाव।
और दूसरा शब्द ले लिया इक। ये इक हो गया प्रत्यय। ये इक कितनी जगह काम करेगा? दो जगह। एक तो पहले अक्षर पर, एक दूसरा वो आ, मूल शब्द के पहले अक्षर पर और अंतिम अक्षर पर। पहला अक्षर है से, से है हलंत। तो जब पहले अक्षर में स्वर नहीं होता तो फिर आप आ जाओ मूल शब्द के दूसरे अक्षर पर। अब मूल शब्द के जब आप दूसरे अक्षर पर आओगे तो आपको क्या मिलेगा? ये वह है, इस व में क्या मिला हुआ है? अ। आपको क्या करना है कि मूल शब्द का जो प्रथम वर्ण है उसका जो स्वर है उसकी वृद्धि कर देनी है। अब व में ए का स्वर है उसकी वृद्धि क्या होगी? ए का हो जाएगा आ, तो ए का तो क्या हो जाएगा आ, और ये क्या बन जाएगा वा। अब अंत में जो ये व है, इस व में क्या मिला हुआ है? ए। अंतिम वाले वर्ण का क्या करना है कि अंतिम वाला जो वर्ण है उसमें जो स्वर है उसका लोप कर देना है। इसका तो कर दिया लोप और स्वयं शामिल हो जाएगा, और शामिल स्वयं हो जाएगा एक, ये बन जाएगा विक। और स्व वा भा विक शब्द क्या बन गया? स्वाभाविक। इस प्रकार से आपको ये समझना है। तो स्वाभाविक कैसे बना? स्वभाव धन एक से क्या बना? स्वाभाविक बना। आगे चलते हैं अगले शब्द की तरफ। देखो अगला शब्द मैं लिख देता हूं, मैंने शब्द लिख दिया वार्ता और उसके बाद प्रत्यय लगा दिया एक। ये एक प्रत्यय एक तो वा पर अपना प्रभाव डालेगा, एक इस ता पर। इस वा में तो आ मिला हुआ है, आ का वृद्धिकरण भी करेगा तो ये वाई बनेगा, और इस ता में तय में आ मिला हुआ है, आ को तो कर देगा लोप और खुद शामिल हो जाएगा तो ये बन जाएगा तिक, और शब्द क्या बन जाएगा? वार्तिक, वार्तिक। उसी प्रकार देखो इसमें तो ध्वनि है एक की और मूल जो शब्द है वो है वर्ष। अब आप लगा लेना कैसे है, वर्ष धन एक है, वर्ष और एक मिला करके आप क्या बना दोगे? वर्ष और एक मिला करके आप वार्षिक बनाओगे। क्या बनाओगे? वार्षिक। इस चीज का विशेष ध्यान रखना, वर्ष और एक मिलकर के क्या बन जाएगा? वार्षिक। अब आ जाते हैं अगले शब्द पर, और अगला शब्द क्या है? यादृच्छिक। अच्छा शब्द है यादृच्छिक, अच्छा शब्द है, अच्छा शब्द है। और अच्छा शब्द होने के साथ साथ बिल्कुल इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि मूल शब्द का विशेष ध्यान रखना है। मूल शब्द क्या है? देखो मूल शब्द मैं स्वयं ही आपको बताऊंगा। मूल शब्द है यदृच्छा और इसमें प्रत्यय लगा दिया एक।
ये एक प्रत्यय कितनी जगह काम करेगा? दो जगह, एक तो यहाँ पर, एक यहाँ पर। यहाँ पर तो क्या है, ये ये है और ये में क्या मिला हुआ है, ए। इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा वृद्धिकरण, और इसका जब वृद्धिकरण होगा तो ए का आ बन के ये तो क्या बन जाएगा, या। अब यहाँ है छह, इस छह में मिला हुआ है आ, इस आ का क्या हो जाएगा, लोप। तो इसका लोप होगा तो ये क्या बन जाएगा, छिक, क्योंकि इसमें एक मिल जाएगा और शब्द बन जाएगा यादृच्छिक। शब्द क्या बन जाएगा भाई, यादृच्छिक। अब आ जाओ वैशेषिक। इसमें जो ध्वनि है अंत में वो इक की है, तो इक तो क्या हो गया, प्रत्यय हो गया। और इसमें जो मूल शब्द है वो मैं आपको बता देता हूं, विशेष है, विशेष। अब विशेष में जब आप एक प्रत्यय लगाओगे तो ये वी तो बन जाएगा वही में और ये से बदल जाएगा सिक में, और शब्द वैसा कि वैसा फिर उठा करके रख दो तो वैशेषिक। अब अगला जो शब्द है वो है दैनिक। दैनिक ये बनेगा आपका दिन और एक से, अब बना देना दैनिक ही बनेगा, ठीक है। इसलिए आपको घबराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब बताओ कहीं भटकने की आवश्यकता है क्या? कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है, सारी चीजें आपको यहीं मिल रही हैं भाई, बिल्कुल कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
ये लड़कियों को होता है ये क्लीचर लगाओ, ये लगाओ, हम मास्टरों के क्या कान के ऊपर और ये, पर भाई आपको परीक्षा में सफल करवाने के लिए ये मेकअप करना पड़ता है, क्या करें। देखो ये हो गया, तुम ऐसा मत देखना मैं क्या टीप रहा हूँ, मेरे सामने एलसीडी लगी हुई है, इस पर तुम्हारे कमेंट्स भी चलते हैं क्योंकि लाइव चली जाती है ना क्लास ऐप के माध्यम से, तो इस पर कमेंट्स भी चलते हैं। दूसरी चीज़ है कि इस पर मैं देखता रहता हूँ कि बोर्ड में, क्योंकि ऐसे मैं देखूंगा जब तो फिर तुम्हारा छिप जाएगा, इस वजह से मैं इसमें देखता रहता हूँ सामने एलसीडी में। एलसीडी में मैं ये देखता रहता हूँ कि कहाँ पर क्या और लिखा जा सकता था लेकिन मैं लिख नहीं पाया, या फिर कहाँ पर कोई गलती हो गई हो तो उसे सुधार लेते हैं इस प्रकार से, क्योंकि खुद को भी एक बार प्रूफ रीडिंग करना आवश्यक होता है। ये मैटर मार्केट में जाता है भाई, है ना, इसलिए बिल्कुल घबराने वाली कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी मस्ती से पढ़ो आराम से, किसी की औकात नहीं है जो तुम्हें प्रत्यय को सही करने से रोक दे, लेकिन दिमाग लगाकर रुचि के साथ आपको इस वीडियो में पढ़ना होगा। बाकी मैं आपको बताता ही हूँ कि आ, किसी भी प्रकार के अगर कोई प्रश्नों से संबंधित समस्या है तो आप टेलीग्राम पर जाकर हिंदी Ajay Sir सर्च कर लीजिए, Hindi Ajay sir, H I N D I A J A Y S I double R, आपको एक चैनल मिलेगा। उस चैनल में आप अपने प्रश्न की फ़ोटो खींचिए और प्रश्न की फ़ोटो खींच कर भेज दीजिए, आपको मुझसे पहले तो बाकी के और जो उसमें शामिल है वही उत्तर दे देंगे। तो हिंदी में सबसे बड़ी दिक्कत कहाँ आती है कि यार ये अब शब्द पे हम अटक गए, अब इसका क्या करें, अब इसका क्या करें, क्या मास्टर से जाकर पूछें। ऑफलाइन में तो मास्टर पूरा बैच जब ख़त्म करता है एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, उसके बाद एक सेकंड का समय मिलता है जिसमें और आ जाते हैं। फिर इसका निदान कैसे हो, तो इसका निदान ऐसे हो, इसका निराकरण ऐसे हो कि आप उस प्रश्न की फ़ोटो खींच और भेज दो ग्रुप में। ग्रुप में एक से एक विद्वान है, ग्रुप में ध्यान रखना, पिछली जो एसआई की वैकेंसी थी उसमें जो मैंने पढ़ाया था उसमें से चार एसआई हैं, वो भी उसमें शामिल हैं, वो हिंदी के शानदार विद्वान व्यक्ति हैं। उनके साथ साथ जो कई सालों से पीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, पिछले तीन चार साल से जो एसआई कोई लक्ष्य ध्येय मान करके लगे हुए हैं, उनकी हिंदी बड़ी मजबूत है, वो उसमें शामिल हैं। तो वो भूखे गिद्धों की तरह इसी इंतजार में बैठे रहते हैं कि कोई नया प्रश्न लेकर के आए, कोई तरह तरह के प्रश्न लेकर के आए और हम इनका आंसर दें। इसलिए बिल्कुल घबराने वाली आवश्यकता नहीं है। और बाकी ग्रुप में चैनल पर शामिल जितने भी हैं वो सब हिंदी के बुभुक्षु हैं। बुभुक्षु का मतलब भूखे बैठे हैं कि किसी भी प्रकार से कोई प्रश्न आए और हम इनका उत्तर दें। इसलिए बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है, मस्ती से पढ़िए। बाकी Quality Education तो आपके लिए तत्पर है ही। Quality Education से जुड़ने के बाद आपकी परीक्षा सफलता की गारंटी मैं खुद लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो टीचर हैं वो बहुत दिल से आप तक मैटर पहुँचा रहे हैं, क्योंकि इस चैनल का जो मुख्य ध्येय है वो है ईमानदारी से बच्चों तक उनके पैसे का फ़ायदा पहुँचाना, शिक्षा पहुँचाना। ऐसा नहीं कि खुद के बैंक बैलेंस भर लिए और बच्चे भटक रहे हैं, फीस उनसे ज़्यादा ले ली औरों की अपेक्षा नहीं। जितना आपने पैसा दिया उससे दुगनी गुणवत्ता आपको इस चैनल पर मिलेगी, तब जा कर के फ़ायदा है कि हाँ हम Quality Education से जुड़े हुए हैं। तो इन बहुत सारी चीज़ों को लेकर के और क्या होता है कि चांस बनते हैं कि आप सफल हो जाएं। आगे चलते हैं अगले शब्दों की तरफ। देखिए, क्या अगले शब्दों की तरफ अब चलना नहीं होगा, उसके पीछे कारण है क्योंकि एक घंटा अपना कंप्लीट हो चुका है, इसलिए अगले शब्दों की तरफ तो चलना नहीं होगा। लेकिन जैसी हमारी परंपरा बनी रही है कि हम पिछले वीडियो में आए हुए कमेंट्स को पढ़ते हैं, तो उनको पढ़ करके मैं एक बार देख लेता हूं कि आपने अपनी जो प्रेमिल और ऊर्जित उपस्थिति मुझ तक पहुंचाई है कमेंट्स के माध्यम से, वो क्या है क्या नहीं है। आपने जो पिछले कमेंट किए थे और उनमें जो क्वेश्चन थे आपके <coughs> वो मैं देख लेता हूँ। संधि की पांचवें नंबर की जो वीडियो है, ग्यारह कमेंट आए, उनमें चेतन, बिल्कुल चेतन ने बहुत अच्छा सुझाव दिया है कि please keep the thumbnail simple for more views and only write like संधि एमसीक्यू। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लेकिन चेतन, मैं आपको यहाँ पर छोटी सी एक बात बता देना चाहता हूँ कि एमसीक्यूज तो हर टीचर करवा रहा है। पचास प्रश्नों को लाते हैं, उनके पहले उत्तर देख लेते हैं, फिर एक एक सेकंड में टिक लगा लगा के आपको बता दिया इन चार में से ये क्यों है, बाकी तीन क्यों नहीं है, उनका कोई औचित्य नहीं है। लेकिन यहाँ पर मैं हर टॉपिक से केवल सौ ही शब्द लेकर के आता हूँ, और वो जो सौ शब्द हैं वो सौ शब्द कैसे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, उन सौ शब्दों के माध्यम से आपको नियम भी देखने को मिलते हैं। इसलिए अपना जो ध्येय है, अपना जो लक्ष्य है, वो बाकी अन्य टीचरों द्वारा सॉल्व करवाए जाने वाले एमसीक्यू से अलग है, अपनी थीम अलग है, वो थीम अलग है। अब आपका एक सुझाव ये है कि भाई आप एक कि थंबनेल को थोड़ा सीधा सरल बनाएं। देखो उसके पीछे कारण है।
थंबनेल की जो अपने डिजाइनिंग रखी है वो रखी है पीएसआई से, पुलिस के लोगों से संबंधित, कि अगर कोई चलता हुआ लड़का है, अभ्यर्थी है, वो यूट्यूब चला रहा है तो देखता हुआ, सर्च करता हुआ भी केवल थंबनेल पर बिना पढ़े केवल उसकी डिजाइन से ही उसको पता चल जाए कि ये बैच किसके लिए, पीएसआई के लिए है। तो उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हमने जो डिजाइनिंग की है वो पुलिस के लोगों जैसी की है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमने भी सोचा विचारी की है, लेकिन आपका एक तथ्य बहुत अच्छा है कि इसमें जो संधि या टॉपिक का जो नाम है उसको थोड़ा सा बड़ा लिखा जाए। तो मैं आज इसमें चेंजेस करवाऊंगा, देखूंगा संधि को किस डिजाइन में लिखा जाए कि वहाँ पर थोड़ा संधि बड़े आकार में दिखे, तो वो मैं देख लूँगा आज, है ना, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। पीएसआई एस्पिरेंट के नाम से यूजर आईडी है, वो कहते हैं जय श्री राम सर, बिल्कुल जय श्री राम। आ, उनका एक प्रश्न भी है, देखो प्रश्न है कि सर आस्था का विलोम शब्द क्या होगा? आस्था, आस्था का विलोम शब्द क्या होगा? और उन्होंने दो शब्द मुझे दिए हैं। पहला जो दिया है वो है अनावस्था और दूसरा है अविश्वास। देखिए अगर आप दो ही विकल्प मुझे दे, देते हैं तो दो विकल्पों में से पहला विकल्प जो आपने अनवस्था दिया है वो तो बनता है अन और अवस्था से। अब अन और अवस्था यानी अवस्था का जो प्रतिरूप, सॉरी अवस्था का जो विपरीत रूप है उसमें आस्था का तो कहीं स्थान ही नहीं है, इसलिए अनवस्था तो कहीं, अनवस्था तो कहीं भी आस्था का विलोम पद का स्थान नहीं ले सकती। दूसरा आपने दिया है अविश्वास। अगर दो ही विकल्प आपने दिए हैं तो दो विकल्पों में से अगर एक अनवस्था है तो उसको तो मैं गलत मानता हूं और दूसरा जो अविश्वास है उसको मैं इसके विलोम के रूप में मान्य करता हूं। तो आपका उत्तर आपको मिल गया होगा। उसके बाद रुचिका कहती है कि वाह सर, थैंक यू सर, बिल्कुल रुचिका। अरुण रंगा कहते हैं कि चींटी के पर लगने से क्या अर्थ होता है? देखो चींटी के पर लगना, चींटी के पर लगना शायद आपको पता होगा, अभी सीईटी की परीक्षा में भी, सीईटी की जो अभी एग्जाम हुई है शायद पांच तारीख का जो पेपर है उसमें आया था चींटी के पर लगना। चींटी के पर लगने का मतलब होता है व्यक्ति को बहुत ज्यादा घमंड हो जाना। बाकी पूजा वर्मा कहते हैं very nice class sir. Sameer Parihar कहते हैं ऑफिशियल, कहते हैं ऑफिशियल ये कहते हैं, ठीक है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस तरीके से जुड़े रहे और जुड़ करके आप अपने विचार व्यक्त करते हो, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसके पहले वाली वीडियो के भी कमेंट के बारे में मैंने बात नहीं की आपसे, उसमें अट्ठारह कमेंट्स हैं, जिसमें पहला है कि एक गणपत हैं, वो कहते हैं लव यू गुरुदेव। बिल्कुल आपको भी बहुत बहुत स्नेह। और कहते हैं सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, अब तक कभी हिंदी समझ में नहीं आई बट बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। बिल्कुल, ये सब ईश्वर का आशीर्वाद है, माँ शारदा की कृपा है, आप सभी का स्नेह है, एक आस्था है, श्रद्धा है, विश्वास है, कुछ मेरी मेहनत है, कुछ आपके प्रति सकारात्मक सोच है, कुछ आपकी मेरे प्रति सकारात्मक सोच है, आपकी प्रेमिल और ऊर्जित उपस्थिति है, और इस चोरी युक्त माहौल में से कुछ ईमानदारी का संप्रेषण युक्त व्यवहार भी इसका मुख्य कारण है। तो इन समस्त चीज़ों को देखते हुए अगर आप मुझसे कहते हैं कि आपकी कक्षा बहुत अच्छे से समझ में आ रही है, तो मैं आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद अदा करता हूँ। और फिर रुचिका शर्मा कहते हैं कि super sir, your offline class is best and more effective, will watch the this class with full concentration and after CET exam, thank you. बिल्कुल बिल्कुल रुचिका, बहुत बहुत धन्यवाद। वासुदेव सैनी कहते हैं ओसम सर सुपर, बिल्कुल। और देखो सरोज चौहान कहती हैं, बहुत अच्छी पंक्तियों के माध्यम से उन्होंने कहा है कि जिंदगी की तपिश को सहन कीजिए जनाब, अक्सर वो पौधे मुरझा जाते हैं जिनकी परवरिश छाया में होती है। बहुत बढ़िया कि जिंदगी की तपिश को सहन कीजिए, क्योंकि अक्सर वो पौधे मुरझा जाते हैं जिनकी परवरिश छाया में होती है। और जो चट्टानों पर थोड़ी सी मिट्टी में भी अपने आप को बड़ा करने का साहस रखते हैं, अपने आप में वृद्धि करने का साहस रखते हैं, वो इस जंग को जीत जाते हैं। एक लाइन के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूंगा कि श्री राम जब तक वन नहीं गए थे, जब तक वो केवल राम थे, श्री राम थे, लेकिन जब वो वन जाकर के वापस लौटे, वापस आए, तो वो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम बन करके आए। ये जो परिस्थितियां हैं, ये परिस्थितियां आपको सिखलाती हैं, ये परिस्थितियां आपके सामने जो चुनौती हैं, चुनौती के रूप में आती हैं, ये आपकी एक नई छवि, एक नई पहचान इस समाज को देती हैं कि कठिन परिस्थितियों में से भी अगर आप ईमानदारी से, मर्यादा के साथ निकले हैं, तो वो चीज, वो पहचान समाज स्वीकार करता है। तो श्री राम जब वन गए तो बन गए, जब श्री राम वन गए तो बन गए, अर्थात वन में जाने से पहले वो केवल श्री राम थे, लेकिन वन में से आने के पश्चात वो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम कहलाए। जय श्री राम। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।